नमस्ते साथियों, मैं Bikesh कुमार अड़सठवीं बीपीएससी के लिए आपके बीच आस्था I A S publication का दसवां प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। देखते हैं आज के विभिन्न प्रश्नों को। P D F knowledge junction Masti Telegram channel पर उपलब्ध है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। पहला प्रश्न है, सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस तो नौ जनवरी को मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस, और दो हज़ार तेईस में सत्रहवें क्रम के हुआ था। इसका आयोजन इंदौर मध्य प्रदेश में किया गया था। भारत वर्ष दो हज़ार तेईस के लिए जी ट्वेंटी की मेजबानी कर रहा है, यानी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस भारत के नई दिल्ली में होगा। तो भारत में जी ट्वेंटी की पहली बैठक जनवरी माह में आयोजित की जा रही है, तो ये पुदुचेरी में की जा रही है। हाल ही में UNESCO Bharat Africa hackathon UNESCO Bharat Africa hackathon दो हज़ार बाईस का आयोजन कहाँ पर किया गया? नोएडा उत्तर प्रदेश में किया गया। फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस विश्व रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश? तो फीफा के जो है रैंकिंग दो हज़ार बाईस में पूछा जा रहा है, शीर्ष पर ब्राज़ील हो जाएंगे। कोविड के खिलाफ दुनिया की पहली इनहेलेबल वैक्सीन, दुनिया की पहली इनहेलेबल वैक्सीन किस देश ने लॉन्च किया है? तो चाइना ने लॉन्च किया है इनहेलेबल वैक्सीन। हाल ही में राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने किस खिलाड़ी को संसद के ऊपरी सदन में उपाध्यक्ष पैनल में शामिल किया है? उपाध्यक्ष के पैनल में शामिल किया है तो ये प्रसिद्ध व्यक्ति हैं पी टी उषा धावक। मिसेज वर्ल्ड दो हज़ार बाईस, मिसेज वर्ल्ड दो हज़ार बाईस के खिताब से किस भारतीय को नवाजा गया? तो ये हैं सरगम कौशल। वर्ष दो हज़ार तेईस में भारत जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है। वर्ष दो हज़ार बाईस में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस राष्ट्र द्वारा की गई थी? तो दो हज़ार बाईस में जो है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन इंडोनेशिया में, और इक्कीस में इटली में, बाईस में इंडोनेशिया, तेईस में भारत में। हाल ही में लोकायुक्त विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य, लोकायुक्त विधेयक पारित करने वाला, तो ये हो जाएंगे महाराष्ट्र। हाँ, हाल ही में प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार सूचना का अधिकार यानी कि आर टी आई जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले राज्य में जो है तमिलनाडु हो जाएंगे। हाल ही में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में <clears throat> किसे नियुक्त किया गया है? परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में तो ये नामित किया गया है दिनेश कुमार शुक्ला को।
I P L दो हज़ार तेईस ऑक्शन यानी कि नीलामी के अनुसार I P L इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो ये है Sam Curran. FIFA World Cup दो हज़ार बाईस में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के लिए गोल्डन बॉल पुरस्कार किस खिलाड़ी को दिया गया? गोल्डन बॉल आपको पता है कि यह है लियोमस लियोनल मेसी को। सही सुमेलित करना है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च, बिहार पृथ्वी दिवस नौ अगस्त और विश्व पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल, विश्व ओजोन स्तर दिवस सोलह सितंबर, ये सभी सुमेलित हैं। <clears throat> तो राइट आंसर ई हो जाएगा, एक से अधिक। संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास काजिंद दो हज़ार बाईस किन दो देशों के बीच? तो काजिंद अभ्यास जो है ये दो देशों के बीच होता है, भारत और कजाकिस्तान। नवीनतम आंकड़ों के अनुसार भारत को सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन है? नवीनतम आंकड़ों के अनुसार से तेल आपूर्तिकर्ता देश रूस। तंदूर रेड ग्राम, तंदूर रेड ग्राम को हाल ही में जी I tag मिला है, तो यह जो है किस राज्य से संबंधित है? तेलंगाना से संबंधित है। बांग्लादेश मुक्ति संग्राम की विजय को चिन्हित करने के लिए भारतीय सशस्त्र बलों और बांग्लादेश द्वारा किस तिथि को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो विजय दिवस के रूप में सोलह दिसंबर को मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दो हज़ार बाईस से किस दिग्गज खिलाड़ी को सम्मानित किया गया था? तो यह है शरत कमल अचांत। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा कांस्य प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण कहाँ पर किया गया? स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का जो है अनावरण किया गया था बेंगलुरु कर्नाटका में। हाल ही में किस राज्य को हंड्रेड प्रतिशत हर घर जल घोषित किया गया है? तो गुजरात राज्य को घोषित किया गया है और पहला राज्य गोवा हो जाएगा। ठुंडी और कदमत समुद्र तट को हाल ही में प्रतिष्ठित ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र दिया गया है। इसमें ब्लू फ्लैग प्रमाण पत्र समुद्रों जो है समुद्री तटों की संख्या बारह भी हो चुके हैं। तो ये पूछा जा रहा है कि किस राज्य से संबंधित है ठुंडी और कदमत, तो ये लक्षद्वीप से संबंधित हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण संरक्षण को जन आंदोलन बनाने के लिए मिशन लाइफ अभियान शुरू कहाँ से किया? मिशन लाइफ अभियान कहाँ से प्रारंभ किया? केवडिया से प्रारंभ किया था। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने किस संस्थान में सुपर कंप्यूटर परम कामरूप का अनावरण किया? परम कामरूप का अनावरण आई I T Guwahati में किया गया।
शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बाईस से किसे सम्मानित किया गया? शांति के क्षेत्र में दो हज़ार बाईस नोबेल पुरस्कार एलेस बियालियात्स्की को दिया गया। पहली वंदे भारत ट्रेन का संचालन किन स्टेशनों के बीच किया गया? वंदे भारत ट्रेन का संचालन पहली बार किया गया था दिल्ली से वाराणसी के बीच में। <clears throat> सही सुमेलित करना है, देखते हैं। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस चौदह दिसंबर सत्य है। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस बीस दिसंबर सही है। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस सात नवंबर ये भी सही है। और विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर ये भी सही है। यानी कि सभी सही है, तो आंसर ई हो जाएगा एक से अधिक। अगले प्रश्नों को देखें। हाल ही में किस खिलाड़ी ने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय वनडे में सबसे तेज दोहरा शतक बनाने का विश्व रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया? और ये प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं ईशान किशन। हाल ही में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो नाबार्ड का जो है अध्यक्ष के वी साजी को नियुक्त किया गया है। हाल ही में एशियाई कप टेनिस में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला, एशियाई कप टेनिस में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला तो ये हैं मोनिका बत्रा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने सभी केंद्र और राज्य प्रायोजित योजनाओं के सफल क्रियान्वयन तथा सरकार और लोगों के बीच सेतु के रूप में कार्य करने के लिए अमर सरकार पोर्टल, तो अमर सरकार पोर्टल ये त्रिपुरा सरकार के द्वारा प्रारंभ किया गया। जलवायु परिवर्तन सूच प्रदर्शन सूचकांक, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी सी सी पी आई दो हज़ार तेईस में भारत को जो है आठवां स्थान प्राप्त हुआ। सैंधव स्थलों से प्राप्त वस्तुओं एवं संबंधित स्थल के संदर्भ में कौन सा युग्म जो है असंगत है यानी कि गलत है, देखते हैं। कालीबंगन से जूते खेत के साक्ष्य सही है, लोथल धान की भूसी सही है और चहुंदरों से जो है जो ये गलत है क्योंकि कालीबंग लोथल से प्राप्त हुई थी। और ये जो है मोहनजोदड़ो से मातृदेवी की मूर्ति ये सत्य है। वैदिक काल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और कौन सही है देखना है। गृहस्थ आश्रम अन्य सभी आश्रमों का पोषक था, ये बात सत्य है। ग्राम के अधिकारी को ग्रामणी कहा जाता था, ये भी सही है। और व्यापारी वर्ग को विष कहा जाता था, ये भी सही है। आंसर एक दो तीन हो जाएगा। धार्मिक संस्कारों से संबंधित वेद, तो यह हो जाएगा यजुर्वेद। दो भागों में है, शुक्ल यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद।
निम्नलिखित में से असंगत की पहचान करना है। देखते हैं, गोपथ ब्राह्मण यथर्ववेद ये सत्य है, पंचविश सामवेद ये भी जो है सत्य है, और ऐतरेय ब्राह्मण ऋग्वेद सत्य है, कौशिकी ब्राह्मण जो है कौशितकी तो ये भी ऋग्वेद ही होगा, और शतपथ ब्राह्मण जो है यजुर्वेद का है, शतपथ ब्राह्मण, इसीलिए ये गलत हो जाएगा। मौर्यकालीन प्रशासनिक व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार करना है, यानी कि कौन इसमें से जो है <clears throat> सही है। समाहर्ता राजकीय कोषाध्यक्ष सही है, व्यवहारिक दीवानी न्यायालय का न्यायाधीश ये भी सही है, अंतपाल सीमावर्ती दुर्गों का रक्षक ये भी सही है, और आकाराध्यक्ष खानों का अध्यक्ष ये भी सही है। आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार। निम्नलिखित में से असंगत युग्म का पहचान करना है। तो एक तरफ शासक है, एक तरफ उस जो है उससे संबंधित उपनाम या फिर उसका उपाधि है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय सकारी की उपाधि ये सही है। घनानंद एक रात, एक रात जो है घनानंद नहीं बल्कि महापद्मनंद के द्वारा ये उपाधि लिया गया, इसलिए ये गलत है। और राजराज प्रथम जो है शिवपाद शेखर की उपाधि सत्य है, और रुद्रदमन प्रथम महा महाक्षत्रप की उपाधि ये भी सही है। अगले प्रश्नों को देखें। प्रसिद्ध व्याकरणविद पतंजलि किसके समकालीन थे? तो पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। गौतमी पुत्र शातकर्णी निम्न में से किस राजवंश से संबंधित थे? गौतमी पुत्र शातकर्णी तो ये हो जाएंगे सातवाहन वंश। समुद्रगुप्त के शासनकाल के दौरान संधि विग्रहिका का अर्थ था, तो संधि विग्रहिका का अर्थ क्या था समुद्रगुप्त के शासनकाल के दौरान में? तो यह था युद्ध तथा शांति मंत्री। निम्नलिखित में से किस दर्शन का मत है कि वेद शाश्वत सत्य है? वेद शाश्वत सत्य है, तो ये जो है मीमांसा दर्शन का जो है मत है। अगर देखें तो न्याय का न्याय दर्शन का महर्षि गौतम, सांख्य दर्शन का कपिल, वैशेषिक कनाद और पूर्व मीमांसा जैमिनी, उत्तर मीमांसा बादरायण। मोहम्मद बिन तुगलक के निम्नलिखित उपायों या फिर अभियानों को सही क्रमानुसार व्यवस्थित करना है, यानी कि कौन सा घटना को वो जो है किस वर्ष किया था। <clears throat> देखें प्रतीक मुद्रा यानी कि सांकेतिक मुद्रा, तो ये हो जाएगा उन्हें तेरह सौ उनतीस में सांकेतिक मुद्रा। फिर देखें राजधानी जो है इन्होंने परिवर्तन किया था तेरह सौ छब्बीस सत्ताईस में, तेरह सौ छब्बीस सत्ताईस में। और खुरासान की बात करेंगे तो तेरह सौ बत्तीस में इसने जो है खुरासान अभियान किया था। और कराचिल अभियान की बात करेंगे तो तेरह सौ तीस ईस्वी में, तेरह सौ तीस ईस्वी में। <clears throat> इस प्रकार से आप देखें तो पहले तीन, फिर एक, फिर चार दो, तीन एक चार जो दो, यानी कि विकल्प ए हो जाएगा राइट आंसर। अगले प्रश्नों को देखें।
निम्नलिखित में से असंगत युग्म का चयन करना है। राजतरंगिणी के कल्हण हो जाएगा। फिर उसके बाद देखें तबकात ए नासिरी मिन्हास उस सिराज हो जाएगा। तारीख़ फिरोज शाही हो जाएगा जियाउद्दीन बरनी, इसलिए गलत है। और नूह सिपहर अमीर खुसरो सत्य है। तबकात ए अकबरी निजामुद्दीन अहमद ये भी सत्य हैं। निम्नलिखित में से कौन मोहम्मद गौरी का गुलाम था जो उसकी मृत्यु के बाद शासक बना और गुलाम वंश की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ये घटनाएं की गई थी। बलबन को इनमें से किस सुल्तान के शासनकाल में वास्तविक शक्ति प्राप्त थी? तो वास्तविक शक्ति जो है बलबन को किस शासक के शासनकाल में, तो नसरुद्दीन मोहम्मद शाह के समय में प्राप्त थी। इनमें से कौन सा कथन असत्य है, यानी कि असत्य कथन की जो है पहचान करना है। देखें इलाहाबाद की संधि रॉबर्ट क्लाइव मुगल शासक शाह आलम द्वितीय और बंगाल के नवाब के मध्य हुई थी, यह बात जो है सत्य है। और देखें तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध का समापन मद्रास की संधि सत्य है। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व लॉर्ड कॉर्नवालिस ने नहीं बल्कि बेलेजली उस समय था वायसराय, तो इसलिए ये गलत है। तो एक दो सत्य है और तीसरा यानी केवल तीसरा जो है ये गलत है। थियोसोफिकल सोसाइटी का नेतृत्व निम्न में से किसने किया था? तो नेतृत्व है तो ये एनी बेसेंट हो जाएगा राइट आंसर। भारत में वेवेल योजना जून उन्नीस सौ पैंतालीस में आया था, तो इनके संबंध में कौन सा कथन सही है? तो इसमें देखा जाए तो केंद्र में एक कार्यकारी परिषद का गठन किया जाएगा, इस परिषद में केवल वायसराय के अलावा शेष भारतीय होंगे, ये बात गलत कहा गया था। और प्रतिरक्षा को छोड़कर समस्त भाग भारतीयों को सौंप दिए जाएंगे, ये सही है। कार्यकारिणी परिषद में हिंदुओं एवं मुसलमानों की संख्या बराबर होगी, सही है। और ब्रिटेन के वाणिज्यिक एवं अन्य हितों की देखरेख के लिए भारत में एक उच्चायुक्त की नियुक्ति, ये भी सही है। दो तीन चार सही है, तो राइट आंसर जो है सी हो जाएगा। अगले प्रश्नों को देखें, निम्न में से असंगत कथन की पहचान करना है। देखते हैं, संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद जवाहरलाल नेहरू सही है। राज्यों के लिए समिति बनी थी तो सरदार वल्लभ भाई पटेल, तो राज्यों के लिए बनी समिति में जो है वल्लभ भाई पटेल, ये इनके बारे में गलत है, जवाहरलाल नेहरू हो जाएगा। और कार्य संचालन समिति के एम मुंशी सही है। उसके बाद प्रारूप समिति भीमराव अंबेडकर, ये भी सत्य है। अगले प्रश्नों को देखें, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून दिया गया? तो दल बदल जो है दसवीं अनुसूची में दिया गया और इसे बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचास ईस्वी में जोड़ा गया।
और बात करें बारहवीं अनुसूची तो यह नगर पालिका से संबंधित है। आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है। निम्नलिखित पर विचार करना है, यानी कि इनमें से कौन सा जो है सही है। तो संघ की न्याय न्यायपालिका तो भाग पाँच में है, तो इसलिए गलत है। और राज्य का विधानमंडल भाग छः में है, इसलिए ये जो है गलत है। और संघ और राज्यों के बीच संबंध भाग ग्यारह में सत्य है। संघ की भाषा भाग सत्रह में है, तो ये भी सत्य है। तीन और चार सत्य हैं, तो आंसर सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उपबंध साधारण बहुमत द्वारा संशोधित नहीं किया जा सकता है? साधारण बहुमत के द्वारा, तो सातवीं अनुसूची से संबंध कोई भी विषय होगा तो इसे आप साधारण बहुमत से नहीं संशोधित कर सकते हैं। बाकी केंद्र शासित प्रदेश, नागरिकता प्राप्ति एवं समाप्ति और नए राज्यों का प्रवेश या गठन, ये सब कर सकते हैं। निम्नलिखित में से असत्य कथन की पहचान करना है। देखते हैं अनुच्छेद इक्यावन के क के अनुसार वन, झील, नदी, वन्यजीव की रक्षा एक मूल कर्तव्य है, ये बात सत्य है। मूल कर्तव्य भारतीय नागरिकों के साथ साथ विदेशी नागरिकों नागरिकों के लिए भी है, यानी विदेशी के लिए भी, तो ये बात गलत है। निदेशक यानी कि नीति निदेशक तत्वों की तरह मूल कर्तव्य गैर न्यायोचित है, ये सत्य है। भारतीय संविधान की भाग चार का क मूल कर्तव्य से संबंधित है, ये बात सत्य है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत किसी राज्य में आपातकाल की घोषणा एक वर्ष से आगे जारी रह सकती है यदि तो यदि चुनाव आयोग प्रमाणित करता है कि विधानसभाओं के लिए चुनाव कराना मुश्किल है, तो इस स्थिति में जो है एक वर्ष आगे रह सकता है। यदि आर बी आई मुद्रास्फीति को नियंत्रित करना चाहती है तो कौन सा सर्वोत्तम उपाय हो सकता है? तो सर्वोत्तम उपाय होगा रेपो रेट में बढ़ोतरी किए जाएंगे। निम्नलिखित में से जी डी पी डिफ्लेक्टर कहा जाता है, यानी कि किसे जो है जी डी पी डिफ्लेक्टर कहा जाता है? तो हो जाएगा वास्तविक जी डी पी के लिए नाममात्र का अनुपात जी डी पी डिफ्लेक्टर कहा जाता है। आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार भारत के आयात में निम्नलिखित में से किस उत्पाद की हिस्सेदारी सबसे अधिक है? तो कच्चा पेट्रोलियम की हिस्सेदारी सर्वाधिक है। केंद्रीय बजट दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार दो हज़ार बाईस तेईस के लिए राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद के कितने प्रतिशत पर आंका गया है? तो सकल घरेलू उत्पाद के अगर देखा जाए तो छः दशमलव चार प्रतिशत उत्पाद पर जो है आंका गया है। निम्नलिखित में से कौन सा घटक भुगतान संतुलन सूची के अंतर्गत नहीं आता है? देखते हैं।
बाहरी उधारी का बजट अनुमान है, भारत और विदेशों के बीच लेन देन है, भारत I am F और विश्व बैंक यानी डब्ल्यू बी के बीच लेन देन ये भी है। केंद्र शासित प्रदेशों को दिया गया अनुदान इसके अंतर्गत नहीं है। चालू खाता चालू खाता घाटा को कम करने के लिए कौन सा कदम जो है उठाया जा सकता है? तो भारत से निर्यात को प्रोत्साहित किया जा जाएगा तो चालू खाता घाटा को कम किया जा सकता है। निम्नलिखित में से अल्प बेरोजगारी की सही व्याख्या, अल्प बेरोजगारी की सही व्याख्या तो हो जाएगा लोग किसी विशेष अवधि में लोग किसी विशेष अवधि में ही काम करना चाहते हैं तो इसे अल्प बेरोजगारी का सही व्याख्या कहा जाता है। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में भारतीय अर्थव्यवस्था में वृद्धि के संभावित कारक हैं। तो वृद्धि के संभावित कारक अगर आप देखेंगे तो वैक्सीन का बड़े पैमाने पर विस्तार है, पूंजीगत व्यय में उल्लेखनीय वृद्धि है, निर्यात में मजबूती है और आपूर्ति पक्षों में सुधार है। तो इसीलिए जो है सभी कथन जो है संभावित है, सभी कारक, तो आंसर ई हो जाएगा एक से अधिक। भारत के किस राज्य में सबसे अधिक संख्या में विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी कि सेज हैं? तो किस राज्य में सर्वाधिक हैं? तमिलनाडु में हो जाएगा। निम्नलिखित पर विचार करना है, देखते हैं। इनमें कहा जाता है भारत उपयुक्त में से किसका सदस्य है? तो एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक ए आई आई बी इनका भी सदस्य है। प्रक्षेपास्त्र प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था आ एम टी सी आर इनका भी है। जी सेवन का सदस्य भारत नहीं है, तो एक और दो हो जाएगा केवल बी। एक देश एक राशन कार्ड के बारे में कौन सा कथन सत्य है? देखते हैं। स्मार्ट कार्ड का अनिवार्य घटक है, सही बात है। Ration card port ration card portability सुविधा ये भी है और अगस्त दो हज़ार उन्नीस से प्रारंभ किया गया था, ये भी सही है रामविलास पासवान के द्वारा। सभी राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेश में लागू है, ये भी सही है। आंसर जो है सभी कथन सत्य है, तो आंसर ई हो जाएगा एक से अधिक। सिटी फाइनेंस रैंकिंग दो हज़ार बाईस के संबंध में औसत कथन की पहचान करना है। देखा जाए यानी कि औसत कथन का चयन यहाँ, लेकिन यहाँ पर है कि आधार पर सही विकल्प का चयन करना है, कौन सा सही है, तो ये औसत नहीं होगा बल्कि सत्य कथन की पहचान करना है। देखें तो यह रैंकिंग भारतीय शहरों को वर्तमान वित्तीय स्वास्थ्य की गुणवत्ता के आधार पर मूल्यांकन करना, मूल्यांकन, पहचान और पुरस्कार देती है, सही बात है। और प्रत्येक जनसंख्या श्रेणी में तीन शहरों को राष्ट्रीय स्तर के साथ साथ प्रत्येक राज्य क्लस्टर में पहचान और पुरस्कृत किया जाएगा, ये भी सही है। यह वित्त मंत्रालय की पहल है, ये गलत है। यह जो है आवास और केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय हैं, इसीलिए तीसरा विकल्प गलत है, एक और दो सत्य हैं।
आंसर ए हो जाएगा। भारत की पहली हरित हाइड्रोजन सम्मिश्रण परियोजना किसके द्वारा शुरू की गई? पहली हरित हाइड्रोजन सम्मिश्रण परियोजना तो ये प्रारंभ की गई है किनके द्वारा? तो हो जाएगा एन टी पी सी के द्वारा। अगले प्रश्नों को देखें। वर्ष दो हज़ार बाईस में निम्न में से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने भारत के साथ मेजबान देश समझौता पर हस्ताक्षर किया? भारत के साथ मेजबान देश समझौता पर हस्ताक्षर किया तो यह हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ I T U. निम्न में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन भारत में मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य कल्याण में सबसे अधिक योगदान दे रहा है? तो ये हो जाएगा यूनिसेफ। वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक किस संगठन द्वारा प्रकाशित किया जाता है? वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक तो ये जर्मन वॉच के द्वारा प्रारंभ किया जाता है। सत्य है, यानी कि पश्चिम से पूर्व की ओर अगर आप विस्तार को देखेंगे तो पहले सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश, फिर नाथुला सिक्किम, फिर बोमडीला अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। एक दो तीन यानी कि विकल्प बी हो जाएगा। अगले प्रश्नों को देखा जाए, भारत का कौन सा भू आकृति भाग प्राचीनतम है? यानी कि कौन सा भू आकृति भाग जो है भारत का प्राचीनतम है? तो यह हो जाएगा प्रायद्वीप या पठार। हिंद महासागर में अवस्थित प्रमुख द्वीपों को उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित करना है। उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित करेंगे तो पहले अगाती, फिर काबारती, माले, चागोस, एक दो तीन चार जो है मिला हुआ है। झारखंड के साथ छोटा नागपुर पठार किन राज्यों में फैला हुआ है? तो झारखंड के साथ साथ जो है बिहार में है, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ में स्थित है। अगले प्रश्नों को देखें। काचिन की पहाड़ियों का सीमा विस्तार है। यह काचिन की पहाड़ियों का सीमा विस्तार भारत और भारत और म्यांमार के बीच है। औसत कथन की पहचान करना है, देखते हैं। कोप ट्वेंटी फाइव तो यह हुआ था स्पेन मैड्रिड में, स्पेन के मैड्रिड में, तो इसलिए यह गलत है। और कोप ट्वेंटी सिक्स ग्लासगो में, और COP twenty seven Sharm el Sheikh मिस्र में, और कोप ट्वेंटी एट होगा दुबई में। अगले प्रश्नों को देखें। लवणी समुद्री लवणता के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना, यानी कि समुद्री लवणता में देखा जाए तो महासागर की लवणता वाष्पीकरण और वर्षण पर निर्भर करता है, सत्य है। तापमान या घनत्व में कोई परिवर्तन लवणता को प्रभावित करता है, सत्य बात है। समुद्री लवणता मुख्य स्रोत नदियों द्वारा स्थलाकृति विसर्जन है, ये गलत है। एक और दो सत्य है, तो ये यानी कि बी आंसर हो जाएगा।
प्रवाल भित्तियों को मुख्य रूप से विश्व स्तर पर वितरित किया जाता है। तो प्रवाल भित्तियों को मुख्य रूप से विश्व स्तर पर वितरित किया जाता है किन माध्यम से? तो उष्णकटिबंधीय जल के माध्यम से। निम्नलिखित में कौन वायुमंडलीय गैस ग्रीन हाउस गैस बनाती है? तो ग्रीन हाउस गैस की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है और जलवाष्प है। एक तीन चार, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। निम्न पर विचार करना है, एक तरफ पर्यावरणीय सम्मेलन है, एक तरफ वर्ष है। तो देखते हैं कौन सा विकल्प सत्य है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सतासी में हुआ था, इसलिए गलत है। और नागोया प्रोटोकॉल दो हज़ार दस, मी मीनामाटा कन्वेंशन दो हज़ार तेरह, ये सत्य है। दो और तीन सत्य हैं, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? देखते हैं। गल्फ स्ट्रीम अटलांटिक महासागर की गर्म जलधारा सत्य है। लेब्राडोर प्रशांत नहीं होगा, लेब्राडोर जो है अटलांटिक महासागर की जलधारा है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। पेरू प्रशांत महासागर हो जाएगा, हिंद नहीं होगा, तो इसलिए ये भी गलत। केवल सी यानी केवल एक सही है। आर्द्रभूमि और उनके स्थान के संबंध में असंगत यानी कि गलत कथन की पहचान करना है। रोपर झील पंजाब सत्य है, दीपोर झील असम सत्य है, सांभर राजस्थान सत्य है और हरिके झील जो है ये पंजाब हो जाएगा, हरिके झील पंजाब, तो इसलिए ये गलत हो जाएगा। गंगा नदी की सहायक नदियों का पर विचार करना है और पूरब से पश्चिम की ओर सही अनुक्रम में व्यवस्थित करना है। देखते हैं पूरब से पश्चिम की ओर सही अनुक्रम में व्यवस्थित करते हैं। तो सबसे पहले हो जाएगा कोसी, फिर उसके बाद गंडक, घाघरा, गोमती। कोसी, घाघरा, गंडक, गोमती, यानी विकल्प ए हो जाएगा। कोसी, गंडक, घाघरा, गोमती, यानी विकल्प ए हो जाएगा राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा भ्रंशोत्स पर्वत का उदाहरण है? भ्रंशोत्स पर्वत का उदाहरण हो जाएगा वासजेज पर्वत। बजट दो हज़ार बिहार बजट दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना, मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना के अंतर्गत वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में कितने किलोमीटर ग्रामीण पथ निर्माण का लक्ष्य रखा गया था? तो ये जो है छः हज़ार किलोमीटर रखा गया था। महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए बिहार सरकार द्वारा सशक्त महिला सक्षम महिला के तहत स्नातक उत्तीर्ण होने पर कितनी धनराशि दी जा रही है? पचास हज़ार धनराशि दी जा रही है। हाल ही में मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार बाईस निम्न में से किस सम्मानित किए जाने की यानी किसे सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है? तो यह है अजित आज़ाद। अगले प्रश्नों को देखें।
मधुबनी जिला निम्न में से किस प्रमंडल के अंतर्गत आता है? तो मधुबनी जिला हो जाएगा दरभंगा प्रमंडल में। बिहार जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार बिहार में क्रमशः सर्वाधिक तथा न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिलों का सही युग्म कौन सा है? तो देखा जाए तो सर्वाधिक लिंगानुपात दस सौ इक्कीस हो जाएगा गोपालगंज और न्यूनतम आठ सौ छिहत्तर मुंगेर। अगले प्रश्नों को देखें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा गरीब कल्याण रोजगार अभियान का शुभारंभ किस जिले के से किया गया था? गरीब कल्याण रोजगार अभियान तो यह खगड़िया जिला से प्रारंभ किया गया था, खगड़िया जिला के तेल्हार से। पंत यानी कि राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य, तो राजगीर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के किस जिले से संबंधित हैं? तो नालंदा जिले में है। बिहार बिहार का यह जिला लीची की भूमि के नाम से जाना जाता है, तो लीची की भूमि के नाम से जाना जाता है। कोल्हुआ अशोक स्तंभ यहाँ का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है, तो यह कौन सा जिला है? तो यह हो जाएगा मुजफ्फरपुर। लीची की भूमि के नाम से तो मुजफ्फरपुर ही है। नेशनल जूट मैन्युफैक्चरिंग मिल की स्थापना बिहार राज्य में किस स्थान पर की गई है? तो कटिहार में की गई है। श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र, श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र बिहार के किस जिले में अवस्थित हैं? पटना जिले में अवस्थित हैं। कोसी जल विद्युत परियोजना किस जिले से संबंधित है? तो कोसी हो जाएगा सुपौल। अगले प्रश्नों को देखें। बिहार सरस मेला दो हज़ार बाईस, बिहार सरस मेला दो हज़ार बाईस का आयोजन कहाँ पर किया गया था? पटना में किया गया था। हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने किस जिले में गंगा जल आपूर्ति योजना की शुरुआत की है? गंगा जल आपूर्ति तो नालंदा जिले में की है। विश्व साहित्य शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार बाईस से बिहार के किस शिक्षक को सम्मानित किया गया? तो प्रोफेसर अरुण कुमार झा को सम्मानित किया गया। वर्ष दो हज़ार बाईस में बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो एक सौ चारवां स्थापना दिवस मनाया गया। बिहार में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत चयनित उत्पादों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? तो बढ़कर पचपन हो गई है। हाल ही में बिहार के किस रेलवे स्टेशन को इंडिया ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा सिल्वर रेटिंग दी है? तो सिल्वर रेटिंग दी गई है भागलपुर रेलवे स्टेशन को। बिहार का कौन सा जिला हंड्रेड प्रतिशत डिजिटल बैंकिंग सुविधा प्रदान करने वाला पहला जिला बन गया है? तो यह है जहानाबाद जिला। बिहार के किस जिले में इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर बनाया जाएगा? इंटीग्रेटेड मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर बनाया जाएगा बिहार के गया जिले में।
स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट दो हज़ार बाईस में स्टेट रैंकिंग में बिहार का कौन सा स्थान? तो ग्यारहवां स्थान रहा था। बिहार में नई सरकार के गठन के बाद शिक्षा मंत्री बनाया गया है प्रोफेसर चंद्रशेखर को। अगले प्रश्नों को देखें। भारत में सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जीतने वाले पहले खिलाड़ी, तो यह है सचिन तेंदुलकर, भारत रत्न दो हज़ार चौदह में मिला था। निम्नलिखित में से असंगत युग्म का चयन करना है। एक तरफ शास्त्रीय नृत्य है, एक तरफ उद्गम राज्य है। कथक उत्तर प्रदेश सत्य है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश हो जाएगा, कथकली हो जाएगा केरल, तो इसीलिए ये गलत है। भारतनाट्यम तमिलनाडु और सतरिया असम। अगले प्रश्न को देखें। जट जटिन लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? जट जटिन, तो ये हो जाएगा बिहार राज्य से संबंधित है। नदी के किनारे स्थित शहरों के संदर्भ में असंगत युग्म का चयन करना है, तो अहमदाबाद साबरमती ये सत्य है। उसके बाद देखें अयोध्या सरयू, पटना गंगा, गुवाहाटी हो जाएगा सतलज नहीं ब्रह्मपुत्रा नदी, इसलिए ये गलत है। ये पद्म विभूषण और भारत रत्न के प्राप्तकर्ता थे और ये सबसे कम समय तक सेवा करने वाले राष्ट्रपति और कार्यकाल में ही इनका निधन भी हो गया था। ये महानुभाव हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन। अगले प्रश्न को देखें। तापगतिकी का प्रथम नियम सामान्यतः किसे संबंधित मामला है? तापगतिकी का जो है प्रथम नियम तो हो जाएगा ऊर्जा संरक्षण के नियम से संबंधित है। निम्नलिखित द्रव द्रवों में से कौन से द्रव का वाष्पन अधिक तीव्रता से होता है? यानी कि किसके द्रव का वाष्पन अधिक तीव्रता से होता है? तो ये हो जाएगा अल्कोहल का। निम्नतम तापमान किसके द्वारा मापा जाता है? तो निम्नतम तापमान जो है अल्कोहल थर्मामीटर के द्वारा मापा जाता है। तारों का रंग किस पर निर्भर करता है? तारों का रंग जो है तापमान पर निर्भर करता है। श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण है? तो ये सात रंगों का मिश्रण हो जाएगा। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय वायुमंडल में लालिमा, तो ये जो है सूर्योदय और सूर्यास्त के समय प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण हो जाएगा। वर्णांधता का दोष किस लेंस के प्रयोग से दूर किया जा सकता है? वर्णांधता को तो आप जो है दूर करने के लिए चाहेंगे तो किसी भी लेंस नहीं लगा पाएंगे, दूर ही नहीं कर पाएंगे। M R I magnetic resonance imaging machine में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? एम आर आई में तो ये चुंबकीय तरंग का इस्तेमाल किया जाता है। पराध्वनिक विमान नामक एक प्रघाती तरंग पैदा करता है। पराध्वनिक विमान तो वो तरंग जो पैदा करता है तो वो ध्वनि बूम हो जाएगा। विद्युत चालकता की यूनिट, तो चालकता का जो है मोह हो जाएगा, तो राइट आंसर सी हो जाएगा।
सुपर कंडक्टर की चालकता कितनी होती है? तो सुपर कंडक्टर की चालकता जो है अधिक होती है। डायनामो एक यंत्र है, तो डायनामो जो है विद्युत ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। और विद्युत को यांत्रिक में विद्युत मोटर बदलते हैं। अमलगम मिश्र धातु है जिसमें आधार धातु, तो अमलगम यानी पारे के साथ किसी भी धातु को मिश्रित करेंगे तो वह अमलगम ही होगा। स्टेनलेस स्टील में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं होता है? स्टेनलेस स्टील में आयरन होता है, क्रोमियम, निकेल होता है, टंगस्टन नहीं होता है। पायस एक कोलाइड होता है, तो पायस एक प्रकार का कोलाइड होता है द्रव में द्रवों का। जल गैस किसका मिश्रण है? कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन का मिश्रण है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। ग्लूकोज किसका एक प्रकार है? तो ग्लूकोज जो है एक शर्करा है, और वो किस प्रकार का? तो हेक्सोस शर्करा का प्रकार है, यानी कि C six H twelve O six करते हैं। न्यूक्लियर रिएक्टरों में भारी जल का प्रयोग शीतलक के रूप में किया जाता है, तो भारी जल देखा जाए तो ये हाइड्रोजन के भारी आइसोटोप से युक्त जल होता है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में, तो प्रचुर मात्रा में ऑक्सीजन जो है पाया जाता है, सिक्सटी फाइव परसेंट लगभग। विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो विटामिन ई जो है विशेषतः उपकला यानी कि एपिथेलियमी ऊतकों के सामान्य स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। रक्त वर्ग है ए बी, तो ये व्यक्ति जो है रक्त किसका रक्त ग्रहण कर सकता है? ए बी रक्त वर्ग वाला व्यक्ति, तो ये तो जो है सर्वग्राही होते हैं, सर्वग्राही होते हैं, तो ये किसी का भी रक्त ले लेगा, ए का, ए बी का और बी का, और वो तो सर्वदाता है तो इनका भी लेंगे, इसलिए आंसर ई हो जाएगा, एक से अधिक। हाइपरटेंशन शब्द किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो हाइपरटेंशन शब्द प्रयोग किया जाता है रक्तचाप बढ़ने से संबंधित है। थायराइड ग्रंथि की सामान्यतः बनाए रखने के लिए नमक में आयोडीन किस रूप में मिलाया जाता है? तो नमक में आयोडीन के आई के रूप में मिलाया जाता है। वयस्क व्यक्ति की हृदय धड़कन कितना होती है? तो वयस्क व्यक्ति प्रति मिनट जो है अस्सी, सत्तर से अस्सी बार होता है, जैसे कि आप बोलते हैं सेवेंटी टू यानी कि बहत्तर बार एक मिनट में। असम और नागालैंड के पहाड़ी वनों में पाया जाने वाला भारत का एकमात्र कपि, तो ये हो जाएगा गिब्बन, राइट आंसर बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति भारत में स्थानीय स्तर पर विलुप्त हो गई है? स्थानीय स्तर पर विलुप्त हो गई है साइबेरियन सारस।
जानवरों में से किसके जबड़े नहीं होते हैं? किसके जबड़े नहीं होते हैं? ट्राइगोन का होता है, शार्क का होता है, एस्फेरना का होता है, लेकिन मिक्साइन का जो है नहीं होता है जबड़ा। सामान्यतः निषेचन होता है, तो निषेचन जो है ये डिंबवाहिनी नलिका में होता है, फेलोपियन ट्यूब में। ये था आज का मुख्य विश्लेषण। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।